नमस्कार मार्केट संबाद में आपका स्वागत है यह उत्तर प्रिदेश का जहासी है और तीन दिन से लगातार बारे सो रही थी रुक रुक कर जमा जम बारे सो रही थी और आप जो इलाके को देख रहे हैं इस सिपुरी हाइवे इलाका है जहासी का सामने ट्रेक निकलते हुगे पहुज नद्दी का पूल है सामने और सामने जो आप जलिस्तर देख रहे हैं बढ़ा हुगा यह पहुज नद्दी है काफी जलिस्तर बढ़ गया है आप देख सकते हैं आज थोड़े से हिंद्द्योता महरबान हो गए और धूप निकल आई है समय जब बारिस की जरूरत थी तब परमात्मा ने बारिस नहीं की लोग कहते थे कि बुंदिल घंड में सूखा पलने जा रहा है लेकिन जब पुर्खों के दिन आए तो पुर्खों ने अपना पर्चस दिखा दिया कि अभी हम है परिसान ना हो सूखा नहीं होने देंगे हम आप पुर्खों को एक लोटा पानी जल देते हैं पुर्खे कभी किसी का एसान नहीं लेते और पुर्खों ने एतना जमा जम पानी दे दिया कि आप साल भर भी एक खटा करकर रख लेंगे तो खतम नहीं होगा ये पुर्खों की अपने बच्चों के लिए विरासत में दियुई भेंट है हम आप एक एक लोटा पानी दे रहे थे पुर्खों में और अभी पुर्खा चल रहे हैं पित्र बोलते हैं जिनको और नद्दी का आप जलिस्तर देख रहे होंगे जला जल है खुब बारिस दिखाई दे रही है चारतर भर्याली है ये पहूज नत्ती है जासी की लेकिन परमात्मा ने जो पानी बरसाया है समय और पुर्खों में जो पानी बरसा है इतना दो तीन दिन लगा तार उससे फसल किसानों की चौपट हो गई है और आप जे देख रहे हैं खेतों में पानी भर गया है आपर किसानों की मुमफली थी वो सारी मुमफली खतम हो गई है ये आसपास के खेत हैं आसपास के मकान है पहुज नद्दी के किनारे के सामने आउले के पेड़ है तिली भी चौपट हो गई है सामने आप देख रहे हैं कोई भी चीज जरूरत से ज़्यादा जब मिलती है तो उसका साइड डिपेक्ट होता है नुकसान होता है चाहे हम खाना भी खाएं जादा तब भी नुकसान होगा इसलिए बारिस थोड़ी जादा हो गई है जरूरत से जो जरूरत नहीं थी जमीन को किसानों को लेकिन फिर भी उतनी बारिस हुई कि नुक्सान हो गया है यह नुक्सान देना लाभान परमात्मा के हाथ में है परमात्मा जिस साल में रखे वो साल में खुस है और यह मकान सामने आप देख रहे हैं बिलकुल नद्दी के किनारे हैं लेकिन अभी पानी इनसे दूर है पूरे बंदेल खंड में जहां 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 बारिस हुई है नुक्सान तो किसानों का खूब हुगा है क्योंकि उरद मुंग पक चुकी थी फसल अब वो खेत में सड़ जाएगी और सड़ भी गई है कुछ-कुछ सूखे की जगा गीला हो गया है और खेतों में सड़ गया है तिली उरदा मुंग यह पाउज नद्दी के आजपास किनारे के खेत हैं हमारे सब्सक्राइब चाने वाले कमेंट भेज रहे थे सरजी नद्दी का जलस तर दखा दीजिए पाउज नद्दी का और आजपास कितना नुक्सान हुगा है हमारे सब्सक्राइबर देश विदेश में हैं और बैटकर मार्केट संबाद देखते हैं कमेंट भेज रहे थे सरजी पहुज नद्दी का जलस तर और हमारे खेत भी बहुत भर गया है काफी नुक्सान हो गया है आपने अगर हल्दी न देखी हो कभी मैं भी पहली बार देख रहा हूँ उसका पौधा यह हल्दी का पौधा है जो आप देख सकते हैं मार्केट संबाद पर पूरे में हल्दी लगी हुई है बीचें पानी भरा हुगा है तो इस हल्दी को नुक्सान है भई क्या क्या पानी भरने क्यों हल्दी इसमें होती पैदा पौनी हो पाईगी खीरा तो चल रहा होगा है हमुद को नुक्सान है किसानों का इस इस इलाके को क्या कहते हैं लहर के तो मौजा में आता है रामला लास्रम के सामने का हिस्सा है पाउच का नदी का किनारा है हमारे चाहने वाले कमेंट बेजें और हम उन तक ना पहुंचें यह तो हो नहीं सकता मार्केट संबाद पर आप कोई भी वीडियो बेश सकते हैं मतलब जो एटूप के गाड़िलान के उसमें खरा उतर रहा हो वो वीडियो आप बेश सकते हैं हम मार्केट संबाद पर जरू दिखाएंगे विज्यापन के लिए किसी भी चीज के लिए आगर आप हमें कॉंटेक्ट करेंगे हम आपके दरवज्य खड़े होंगे और दिखाने की कोशिस करेंगे हमारा मार्केट संबाद का नंबर है 831-827-0566 इस पर आप संपर कर सकते हैं कोई बात नहीं है परमात्मा जिस हाल में रखे उस हाल में खुश रहना चाहिए उसी का दिया हुगा है सब कुछ इसमें भी परमात्मा की रजा होगी हो सकता है इससे ज्यादा कुछ देव परमा भच औरमा नहीं लेना चाहिए टेंशन मुक्त रहो हम आपका है क्या धर्ति पर मानव जीवन जो हम आपको मिला है और परमात्मा ने बड़ा खुशूरत बाग वगीचा बनाया है धर्ति पर मानव को उतार कर जैसे कि खेतों में बाग वगीचा लगा है ऐसे ही इनसान रहें मस्त रहें धर्ती का जो बाग है माना रूपी कि स्वस्त रहें खुश रहें टेंशन मुक्त रहें और बस देखते रहें मार्केट संबाद हर खबार सबसे पहले आप तक सामने मक्के के खेत हैं मक्का अभी थोड़ा सुरक्षत है लेकिन हाँ पूरे बुंदिल खंड में इस बारिश से जरूर काफी नुक्सान हुगा है लोग सूखा सूखा कह रहे थे अब गीला गीला नुक्सान कहने लगे हैं यह रामला लासरम के सामने का पहुच के किनारे का इलाका है जो आप देख रहे हैं मार्केट संबाद की रिपोर्ट जासी